नमस्कार में सेलेज जा और के आईये नियूज में आपका स्वागत है उत्तर प्रदेश के जनबत फ्रोजाबाद में आज सपा संदच्छक मुलाइन सीन यादव के समदी और पूर्म नगरपाली का अध्यच सिकोवाबाद राम प्रिकास यादव नहरू समेथ 12 लोगों के खिलाब धोगा धड़ी के मामले में सीजीएम कोड ने गैर जमानती बारेंट जारी किये हैं और न्याले में आरोपियों को 25 अप्रेल तक पेस करने के आदेश पुलिस को दिये हैं दरसल पूरा मामला जमीनी विवाद का है 2004 में थाना लाइन पार छेतर के नगला विश्नू के समीब 3200 फुट जगा को फरजी तरीके से दो बार बेचने का काम किया गया जिसमें 14 लोग सामिल थे जिसमें मुलाइम सीम यादव के समधी राम प्रकास यादव नहरू और अन लोग भी सामिल थे इसको लेकर जगे के मालिक बीरेंद्र कुमार ने 12 सितमबर 2018 में राम प्रकास यादव नहरू और अन 13 के खिलाफ थाना लाइन पार में मुकदमा दर्ज कराया जिसकी चार्ज सीट 12 सितमबर 2019 को कोर्ट में दाखिल हुई या केस बराबर चलता रहा राम प्रकास नहरू और उनके साथ ही इस केस को लेकर हाई कोर्ट से स्टे ले आए लेकिन स्टे का समय निकलने के बाद वादी के बकील प्रवीन कुमार यादव ने नियायले के सामने ये बात रखी कि नियमांसार इतना समय निकलने के बाद भी दोसियों पर कोई कारवाई नहीं की गई तो नियायले दावरा इन्हे नोटिस जारी किया गया कि आप आगे क्या कर रहे हैं उसे उच्छी नियायले में प्रस्तुत करें लेकिन इन सभी लोगों में से कोई भी कोड में नहीं पहुचा तो नियायले द्वारा समाजवादी पार्टी के मुखिया मुलाइम सिंग यादव के समदीर आमप्रकास यादव नहरू वा अनग्यारक लोगों के खिलाफ 8 अपरेल 2020 को बारंट जारी किया जिसमें जितने भी लोग आरूपी हैं वे तीन थाना चेत्र में अलग अलग जए रहते हैं इसलिए तीन थाना चेत्र के आरूपी के लिए वारंट बेजे गए वहीं नियायले में इन सभी को 25 अपरेल तक पेस होना है इनमें एक आरूपी की गरफतारी भी हो चुकी है जो कि इस समय जेल में बंद है पिर भी नियादव एड़ो के मामला यह कि दो 2018 में मेरे पच्चकार बीरें सिंग द्वारा राम प्रकास और 12 लोगों के खिलाब मुगदम दज कराया था जिसमें पुलिस द्वारा जांच करने पर इनके खिलाब आरूप पत्र प्रस्थ दिया गया नहाले में आरूप पत्र के बाद यह राम प्रकास यादव और अन पच्चकार लावा दाइकोर चले गए वह से استगन ले आई इस अपर चौन पर यह उपस्त नहीं हुए नाले में तो मानी नाले द्वारा आसी-र प्रतम द्वारा दिये गये हैं लिशमेंनी और द्वारंक ऐसे इन मू हमसें जार्प हाब पहना नहीं होता दी गई थी और रामप्रकास यादव और उनके पच्छ के लोगों ने एक फर्जी बेनामा तयार कराया और तयार कराने के बाद उसे 2018 में फिर बेच दिया और जबके उसके मालकान नहीं थे ये लोग उनकाक नहीं था अब ये वामला नियाले में बिचारा दीन है इनके बारंट है बारंट भी ये नियाले में सरेंडर करेंगे जेज जाएंगे ये 14 लोगों खिलाप आरुपत्र है इसमें दो लोग जमान सत्कारिज होई थी सत्ने आले से अभी किसी की अस्ताई है अभी जो बाहरे मित्रक्त रामसेबक अभी इस समय जेल में बिचार बंदे हैं हम लोग ने कोई पता नहीं पुराना मामला है मतलब और हाइकोट से इस्टे चर रहा था जामें हमें कोई जानकारी ने कोई संबन कोई कागी ने कैसे पता लेगा आप लोग ने बताई ता मालूं पड़ी हैं को